पिछले कई दिन से जहां हिमाचल प्रदेश व जम्मू कश्मीर में हो रही लगातार बर्फबारी ने वहां के स्थानीय लोगों की मुश्किलों को और बढ़ा दिया है और बिजली तक ठप हो गई है। वहीं मध्य प्रदेश में ठंड कुछ कम हो गई है। और तो और हिमाचल में अटल टनल समेत दो नेशनल हाईवे व 331 सड़कें बंद हैं। मध्य प्रदेश में तापमान में हुई पांच डिग्री वृद्धि से अब वहां का तापमान उनतीस पॉइंट छह डिग्री हो गया है। उधर राजस्थान में अनुमान अनुसार चार दिन कोहरा रहेगा। अगर कश्मीर की बात करें तो 10 इंच की बर्फबारी ने लोगों के जीवन को काफी प्रभावित किया है। एक और जहां जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे जो कि 300 किलोमीटर लंबा है पर ट्रैफिक बंद है तथा लगभग 6000 लोडेड ट्रक व यात्री वहां फंसे हुए हैं, तो दूसरी ओर श्रीनगर से जाने वाली सभी फ्लाइट्स 3 जनवरी से ही बंद हैं। बता दें कि पहलगाम, गुलमर्ग तथा श्रीनगर में हजारों की तादाद में पर्यटक फंसे हुए हैं। लगातार हो रही बर्फबारी से हुए पावर लाइन के ब्रेकडाउन के कारण उत्तरी दक्षिणी कई जिलों में बिजली सुविधा बंद पड़ गई है। वहीं राजस्थान के कई इलाकों में तापमान नीचे आ गया है। जोधपुर, जैसलमेर, पाली और उदयपुर में भी तापमान में 10 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। कहीं-कहीं रात में हुई बारिश ने ठिठुरन भी बढ़ा दी है। यहां तक कि माउंट आबू में तापमान माइनस तीन पॉइंट चार डिग्री तक पहुंच गया है। भरतपुर, जयपुर और बीकानेर के कई इलाकों में 9 जनवरी तक घना कोहरा छाने की संभावना है। आपको बता दें कि झारखंड की राजधानी रांची में कहीं बूंदाबांदी हो रही है तो कहीं सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार 10 जनवरी तक वहां ऐसे ही हालात बने रहेंगे। बुधवार को 32.2 डिग्री रांची का मैक्सिमम टेम्परेचर रहा। बताते चले कि मध्य प्रदेश के भोपाल में 29.6 डिग्री तापमान के साथ पांच साल बाद जनवरी के सबसे गर्म दिन के रूप में दर्ज किया गया। मध्य प्रदेश में अगले दो दिन बारिश होने के आसार हैं। बता दें कि हरियाणा में गुरुग्राम सहित कई जिलों में चौथे दिन ओलावृष्टि भी हुई। अगर मौसम वैज्ञानिकों की माने तो हरियाणा में 9 जनवरी तक गहरी धुंध तथा 11 से 13 जनवरी तक शीतलहर चलने की संभावना है। उधर पंजाब में पिछले कुछ दिन से तापमान बढ़ने के बाद ठंड फिर से लौटने की संभावना है। गत दिनों में जहां पटियाला, अमृतसर और कपूरथला सहित कई जिलों में हल्की बारिश के साथ बादल छाए रहे, वहीं पटियाला में ओले भी गिरे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.